Welcome to the box office collection show with Ajay Yadav. दोस्तों, आज के वीडियो में हम जानने वाले हैं सलार और डंकी के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में, India net, world wide gross और ओवरसीज के कलेक्शन के बारे में। तो वीडियो का एंड तक जरूर देखें। दोस्तों, पहले बात करते हैं सलार के बारे में, जिसके बाद बात करेंगे डंकी के बारे में। दोस्तों, सलार को रिलीज किया गया था बॉक्स ऑफिस पे 21 दिसंबर 2023 को। फिल्म को इंडिया और ओवरसीज पर तकरीबन सत्तावन सौ स्क्रीन पर रिलीज किया गया और फिल्म का इंतजार पब्लिक काफ़ी बेसब्री से कर रही थी, क्योंकि जब से प्रभास की आदि पुरुष फ्लॉप हुई थी तब से पब्लिक को लग रहा था कि प्रभास का कमबैक सलार से हो जाएगा, लेकिन ये सिर्फ सपना ही रह गया और ये फिल्म भी फ्लॉप साबित हो चुकी है। फिल्म की स्टार कास्ट में है प्रभास, जगपति बाबू, श्रुति हसन, पृथ्वीराज सुकुमारन और इस फिल्म को डायरेक्ट किया है प्रशांत नील ने। हालांकि उनके डायरेक्शन पर हमें कोई शक नहीं था, लेकिन हाँ, वो अपने डायरेक्शन से फेल हो चुके हैं। सलार ने कमाई की है 12 दिनों में हिंदी लैंग्वेज में 132 करोड़ 18 लाख रुपए की। साथ ही फिल्म का इंडिया नेट कलेक्शन है सलार का 12 दिनों का 390 करोड़ 38 लाख रुपए और फिल्म का वर्ल्ड वाइड कलेक्शन है 592.80 करोड़ रुपए। तो वहीं फिल्म का वर्डिक्ट बताना काफ़ी मुश्किल है। हालांकि काफ़ी साइड पे ये फिल्म हिट हो चुकी है और काफ़ी साइड पे ये फिल्म बहुत बड़ी फ्लॉप साबित हो चुकी है। अब बात करते हैं डंकी के बारे में। तो डंकी के स्टार कास्ट में है शाहरुख खान और उस फिल्म को रिलीज किया गया था बॉक्स ऑफिस पे 22 दिसंबर 2023 को। हालांकि डंकी का इंतजार पब्लिक काफ़ी बेसब्री से कर रही थी कि जब से पठान और जवान हिट और ब्लॉकबस्टर हुई थी तब से शाहरुख खान की अगली फिल्म डंकी का इंतजार था और ऐसा अनुमान लगाया जा रहा था कि ये फिल्म भी बॉक्स ऑफिस पे तकरीबन 500 करोड़ की कमाई करेगी, लेकिन ऐसा हुआ बिल्कुल नहीं और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पे फ्लॉप साबित हुई। हालांकि काफ़ी साइड बोल रही है कि फिल्म हिट है। फिल्म का कलेक्शन है 12 दिनों का कमाई की है 12 दिनों में 192 करोड़ रुपए इंडिया में नेट और वहीं फिल्म का वर्ल्ड वाइड कलेक्शन है 12 दिनों का 404 करोड़ रुपए। फिल्म का बजट 128 करोड़ रुपए और इस फिल्म को बॉक्स ऑफिस पे हिट की वर्डिंग मिल चुकी है। लेकिन हाँ, ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पे फ्लॉप है क्योंकि पठान और जवान के बाद शाहरुख खान बहुत बड़े स्टार बन चुके हैं। अगर उनकी फिल्म बॉक्स ऑफिस पे 200 करोड़ भी नहीं कमाती है तो ये फिल्म फ्लॉप है। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद है तो लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें और अपनी डिमांड कमेंट करें। Thanks for watching.